इस बार सैकड़ों नहीं, हजारों वकीलों की टीम हमने तैयार कर कर रखी है। हम किसानों के साथ साथ इस मोदी सरकार की एक ही गारंटी है, सबको धोखा देना ही मोदी सरकार की एक गारंटी है। इलेक्शन कमीशन का ऑफिसर ध्यान से सुन ले, एक वोट के लिए छह महीने की सजा है मिनिमम। अगर सौ वोट सौ वोट में धांधली की होगी ना इलेक्शन के ऑफिसर ने, जो जिम्मेदार है इस काम का, तो छः सौ मल्टीप्लाइड बाय छः महीना, ध्यान से सुन ले, छः महीने की सजा नहीं है सिर्फ। डेढ़ सौ लाख करोड़ सरकार ने उधार लिया, वो सबका बोझ किस पे? आप किसानों पे और आम जनता के ऊपर ही है। तो हमारे किसान भाई अपने आप को अकेला ना समझें, पिछली बार की तरह नहीं, बल्कि उनके आगे रहकर उनको हर एक प्रकार की कानूनी कानूनी मदद देंगे, बल्कि ढाल बन के हम उनके आगे खड़े रहेंगे। और ये जो इलीगल काम, क्राइम्स पुलिस के माध्यम से, ये भ्रष्टाचारी पुलिस के अफसरों के माध्यम से amit shah साहब और मोदी जी करा रहे हैं, उसके खिलाफ भी हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहें, कुछ भी ये आपकी नहीं हमारी जिम्मेदारी है आपको कानूनी मदद देना। सैकड़ों नहीं हज़ारों वकील हमने तैयार कर रखे हैं। पहली बात ये। दूसरी बात ये है, ये जो आपको रोका जा रहा है उसके लिए भी हम आपको बता रहे हैं, ये अपराध कर रही है पुलिस भी और सरकार भी। तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका ये है कि ये कानून जो आपके हक छीनने के लिए लाया जा रहा है, और सरकार आपको कुछ भी झूठ बोले मानना नहीं है। पार्लियामेंट का दूसरा सेशन बैठना चाहिए और उसमें ये कहा जाना चाहिए कि ये कानून कभी भी वापस नहीं लाए जाएंगे। ऐसा रेजोल्यूशन जब तक पार्लियामेंट का सेशन बैठ के नहीं पास हो, जब तक आप इनकी बात पे भरोसा नहीं करना, तब तक आप इनकी बात पे भरोसा करोगे, धोखा खाओगे, जैसा ट्रांसपोर्टर्स ने खाया, जैसा इससे पहले आपने भी खाया, और जैसा हर वो व्यक्ति जो पंद्रह लाख के चक्कर में था और पता नहीं कौन कौन से वादों के चक्कर में था, वो धोखा खाएगा। इस मोदी सरकार की एक ही गारंटी है, सबको धोखा देना ही मोदी सरकार की एक गारंटी है। तो मेरा आप लोगों को ये सलाह है, हम लोगों की आपको, अडानी और अंबानी दोनों के, यही दोनों आपकी ज़मीनों पे नजरें गाड़ के बैठे हैं, ये जो तीन काले कानून आ रहे थे, एमएसपी और सब कुछ आपको अपने आप मिल जाएंगे। सरकार आपको यहाँ आने से रोक रही है ना, यहाँ तो आंदोलन होगा ही, ज़बरदस्त आंदोलन होगा, कोई कीले कोई ताकत दुनिया की आपको रोक नहीं सकती। अडानी और अंबानी के हर एक ऑफिस पे, जहाँ जहाँ भी अडानी अंबानी का ऑफिस है, वहाँ वहाँ भी आप प्रदर्शन लगाएं, क्योंकि इस सरकार की नब्ज, इस सरकार की जैसे तोते की जान कहाँ, वो जिनकी जान कहाँ होती है, तोते में। तो ये तोते जो हैं, दो हैं इनके बड़े बड़े, अभी और भी हैं पाँच दस, लेकिन ये दो बड़े तोते हैं। इनके ऑफिसेस के बाहर, इनके घरों के बाहर प्रोटेस्ट लगाना शुरू कीजिए आप।
तो हर एक जो चाल गंदी घिनौनी चली जाएगी उसका जवाब देना हमें आना चाहिए। एक तो मैं ये आपसे कहना चाह रहा था अपने सभी साथियों के माध्यम से। दूसरा ये है कि अभी भानु जी ने बताया है कि 25 लाख करोड़ नहीं, मेरे ख्याल से 150 लाख करोड़ सरकार ने उधार लिया। वो सबका बोझ किस पे है? आप किसानों पे और आम जनता के ऊपर ही है। और वो पैसा लेकर 25 लाख तो नज़र आ रहा है जो माफ़ किया ये अडानी अंबानी जैसे लोगों का, उससे ज़्यादा 100 लाख करोड़ रुपए ये सब लोग चुरा चुके हैं, उसका कर्जा हमारे ऊपर डाल दिया। तो ये बातें आप ध्यान में रखें, मोदी सरकार की किसी बात को ना मानें। अब मैं आज का जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया है, जो माननीय कहने पर हम बाध्य हैं, सुप्रीम कोर्ट को हम लोग सब माननीय कहते हैं, हम लोग बाध्य हैं, लेकिन दो तरह के माननीय होते हैं। रिस्पेक्ट जो हम करते हैं, ऑनरेबल जो हम कहते हैं, वो दो तरह के, एक ज़बान से बोला जाता है और एक दिल से बोला जाता है। तो क्या आज जो भानु जी वहाँ थे कोर्ट के अंदर, मैं तो नहीं था, जो फैसला किया है सुप्रीम कोर्ट की अपनी जजमेंट्स है ना बहुत सारी कि अनरीजन्ड ऑर्डर कोई एडमिनिस्ट्रेशन का आदमी, कोई क्लर्क भी करता है तो वो बहुत बुरी बात है। अब सुप्रीम कोर्ट स्वयं इतने बड़े मुद्दे पर, इससे बड़ा मुद्दा कोई नहीं है, देश की जनता देश की मालिक है, देश की राजा है। राजा बनाने में अगर घपला धांधली कोई कर रहा है, देश का निजाम चलाने में जिस निजाम की वजह से सुप्रीम कोर्ट है, उस संविधान के साथ कोई धोखाधड़ी कर रहा है, कोई इतना बड़ा फ्रॉड कर रहा है, उसको बगैर रीजन्ड ऑर्डर पास किए अगर डिसमिस किया जाता है, जैसा भानु जी बता रहे हैं, तो क्या हम दिल से ऑनरेबल बोल पाएंगे इस फैसले को? क्या हम दिल से बोल पाएंगे? ये देश की जनता अपने आप फैसला कर ले। लेकिन मेरा ऐसा मानना है, सुप्रीम कोर्ट और हमारे सारे संस्थान ये आरएसएस और बीजेपी के, ये गुंडों के दबाव में है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट के चार जजेस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोल चुके हैं। तो जनता को इस दबाव को ख़त्म करना है। हम देश के मालिक हैं, देश की जनता इस देश की मालिक है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी हमारे नौकर हैं, जैसे प्रधानमंत्री नौकर हैं। तो अपने नौकरों के ऊपर से प्रेशर हटवाना, वो खुल के काम कर सकें, ये भी जिम्मेदारी जनता की है, जो पीसफुल प्रोटेस्ट के माध्यम से ही होगी। इसीलिए 25 तारीख का ऐलान अभी डीसी कपिल साहब आपको डिटेल में बताएंगे। ये सभी प्रधानमंत्री जी, जिनको हम अपना प्रधान सेवक नौकर कहते हैं, वो प्रधान चोर ना बन जाए, प्रधान चोर या डकैत ना बन जाए, उनको रोकने के लिए भी 25 तारीख का प्रोग्राम हम लोग कर रहे हैं। और इन सब की जड़, जैसा अभी आप लोग देख रहे हैं, करोड़ों वोट खाने के बाद भी, करोड़ों वोटों की चोरी करने के बाद भी सुप्रीम कोर्ट तक से अगर बिना डिटेल्ड ऑर्डर पास किया, क्योंकि डिटेल्ड ऑर्डर मुझे लगता है इसमें कोई पास हो ही नहीं सकता। चुनाव आयोग ने एक झूठा, पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, सरकारी वकीलों के माध्यम से एक झूठा एफिडेविट फाइल किया और सुप्रीम कोर्ट ने उसका झूठ ना पकड़ के उसको अनरीजन्ड ऑर्डर, एक लाइन का ऑर्डर पास करके डिसमिस किया है, जैसा भानु जी मुझे बता रहे हैं। तो इससे बड़ा अन्याय कुछ नहीं हो सकता। तो आप समझ सकते हैं ये करोड़ों वोट जो धांधली की जा रही है, इसका भी हमें इंतजाम करना पड़ेगा ईवीएम के साथ साथ। लेकिन अगर ईवीएम से चुनाव हुआ, जो कि इस देश की जनता ने जिम्मेदारी ली है अपने ऊपर, नहीं होने देगी, तो फिर ये वोटों की जो पन्ना प्रमुखों के माध्यम से, ये कोई बीएलओ वगैरह ने नहीं किया है काम, पन्ना प्रमुखों ने करवाया है, सरकार में जो जो इलेक्शन कमीशन के ऑफिसर्स थे उसके माध्यम से। ये सभी लोग अपराधी हैं और मैं सेक्शन भी पढ़ के बता रहा हूँ, फिर मैं अपनी बात खत्म करूंगा। सेक्शन बत्तीस है representation of people's act, section बत्तीस, वो क्या कहता है? Breach of official duty in connection with preparation etcetera of electoral rolls, यानी कि जो ये इलेक्टोरल रोल्स बनाने की, इलेक्शन की लिस्ट बनाने की, वोटर लिस्ट बनाने की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ किसकी है? इलेक्शन कमीशन की। इलेक्शन कमीशन का हर अधिकारी छः महीने से लेकर दो साल की सज़ा, मिनिमम सिक्स मंथ, दो साल की सज़ा भुगतेगा जिस जिसने ये फ्रॉड किया है। मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। If any electoral registration officer, assistant electoral registration officer और other person required by or under this act to perform any official duty in connection with preparation, revision or correction of electoral rolls or inclusion of or exclusion of any entry in or from that roll is without reasonable cause guilty of any act or omission in breach of such official duty, he shall be punishable with imprisonment for a term which shall not be less than three months but which may extend to two years or with fine. ये छह महीने कम से कम और दो साल की सजा, दो साल तक सजा तब है जब एक एक वोट में कुछ गड़बड़ी कर दी हो, एक वोट में। यहां करोड़ों करोड़ों वोटों में धांधली की है। हर एक इलेक्शन कमीशन का ऑफिसर ध्यान से सुन ले, एक वोट के लिए छह महीने की सजा है मिनिमम। अगर सौ वोट सौ वोट में धांधली की होगी ना इलेक्शन के ऑफिसर ने, जो जिम्मेदार है इस काम का, तो छह सौ मल्टीप्लाइड बाय छह महीना, ध्यान से सुन ले, छह महीने की सजा नहीं है सिर्फ। तो ये ध्यान से उम्र कट जाएगी जेलों में, अभी भी टाइम है, उसका भी प्रावधान है। आप लोग जब तक नॉमिनेशन फाइल नहीं हो जाता है, ये सारे इलेक्शन कमीशन के ऑफिसर सुन ले मेरी बात ध्यान से, हम लोग कहते हैं वो करते भी हैं, उम्र निकल जाएगी, उम्र कैद से कम सजा नहीं होगी एक भी इलेक्टोरल ऑफिसर को, इलेक्शन कमीशन के ऑफिसर को, उम्र गुजर जाएगी जेलों में। अभी जाके टाइम है, जब तक नॉमिनेशन फाइल नहीं होता तब तक का टाइम है हर एक इलेक्शन ऑफिसर के पास। छोड़ेंगे नहीं हम, एक को भी नहीं छोड़ेंगे, उम्र कैद होगी सबको। ध्यान रख लें इस बात को और जाके आज से जुट जाएं। अभी बहुत टाइम है। सारे जो गड़बड़ धांधली की है ना पन्ना प्रमुखों के कहने से, आरएसएस के लोगों के कहने से, उसको ठीक कर लें, उम्र कैद से बचेंगे, ये मैं बता रहा हूँ। नहीं तो उम्र कैद से कम सज़ा नहीं होने देंगे हम, इस बात को ध्यान रख लें। बाकी हम सब लोगों को यही कहना है कि बहुत जल्दी आप लोगों को जो पॉलिटिकल पार्टीज़ भी हैं उनका सहयोग भी इस आंदोलन से आपको नज़र आ जाएगा। ये एक अच्छी खुशखबरी है जो हम आप लोगों को देना चाहते थे। आप लोग तैयार रहिए जनता के इस आंदोलन से, जनता की इस लड़ाई से। ईवीएम को हटाने का मुहिम बहुत तेज़ हो चुका है, अब पेपर बैलेट से ही चुनाव होंगे। ये सब जो आपने फैसला किया है देश के मालिकों ने, देश की जनता ने, वो इम्प्लीमेंट आपके ये ईमानदार नौकर और सैकड़ों हज़ारों और ईमानदार नौकर जो जान हथेली पे लेके अपनी, आप देख रहे हैं ना ईवीएम मशीनें निकाल के तोड़ी भी जा रही हैं और दूसरे काम हो रहे हैं, वो सब आपके ईमानदार नौकर हैं। एक आखिरी बात कह के मैं अपनी बात खत्म करूंगा। अब ये जो चोरी वाले इलेक्शन कमीशन के ऑफिसर्स आपके पास आते हैं ना मशीन दिखाने, उनको भगा दीजिए। उनसे बोलिए या तो ये मशीनें हमारे हवाले करो, हम ये ठेके, ये ईवीएम हटाओ संयुक्त मोर्चा के जो 50 का चैलेंज है ना उनको देंगे और वो साबित करेंगे ये फ्रॉड है, वरना ये मशीनें हमें मत दिखाओ। उन लोगों को आप वहाँ से रफा दफा करें। ये हम आपसे, आपसे आखिरी अपील करके आ, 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 आपको एक तरीके से गुजारिश भी कर रहे हैं कि ईवीएम मशीन दिखाने वाले अफसरों को आप लोग भगाएं, उनसे कहें या तो हमें मशीन दीजिए, हम मशीन हम लोगों तक पहुंचाएंगे, यानी कि आपके इन सच्चे नौकरों के पास पहुंचाएंगे और हम ये फ्रॉड साबित कर देंगे, वरना हमें अपनी शक्ल ना दिखाएं ईवीएम की मशीनें लेके। मैं धन्यवाद।
मैं एक बात इसी में इसको रिकॉर्ड कीजिए, मैं ये, ये, वो करना चाहता हूँ। इन्होंने पन्ना प्रमुख की बात कही कि ये आरएसएस के जो पन्ना प्रमुख हैं, बीजेपी के पन्ना प्रमुख, उसके मैं बाकायदा इसको आपको सबूत के साथ सिद्ध कर रहा हूं और ये हमने सुप्रीम कोर्ट की पिटीशन में भी लगा रखा था। ये है नौ दस, ये नौ आठ दो हजार तेईस का एक नोटिफिकेशन है जो इलेक्शन कमीशन ने निकाला है। उसने कहा है, The Election Commission of India has issued instructions dated 9/8/2023 for appointment of booth level agents BLAs by the recognized political parties in order to maximize the transparency in the process of, uh, preparation and revision of electoral roll and also to improve its fidelity. मतलब साफ साफ उन्होंने कहा कि रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी जो है वो अपने बूथ लेवल के एजेंट नियुक्त कर सकते हैं इस इलेक्टोरल रोल को बनाने के लिए, वोटर लिस्ट को बनाने के लिए। अगर आप एक व्यक्ति को अपॉइंट करेंगे एक विधानसभा में, एक वोटर एक उसके लिए, सो कितना पैसा लगेगा? कम से कम दस हजार रुपए। आप कैलकुलेट कर लीजिए, लोकसभा में कम से कम बीस हजार पोलिंग बूथ है।
देन कितना पैसा होगा, करोड़ों में जाएगा। तो कैसे कोई पार्टी करोड़ों रुपए केवल वोटर लिस्ट को ठीक करवाने में इस जो सारी कार्रवाई करनी चाहिए थी इलेक्शन कमीशन को, उसमें भाग ले सकती है? कौन ले सकता है? केवल रूलिंग पार्टी। और आज के आज की तारीख में आप समझते हैं कि बीजेपी के पास पैसे की कोई कमी नहीं है, देश को इतना लूटा है। सो उन्होंने ये सारी की सारी चीजें फर्जी जो वोटें बनवाई हैं उसके पीछे ये लोग हैं और इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा उनको ये सुविधा उपलब्ध कराई है।